नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS PCS ACADEMY में और विश्व भूगोल की श्रृंखला में हम आज आगे पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हवाएं। कथन ए है, उत्तरी गोलार्ध में पवन प्रतिरूप दक्षिणावर्त तथा दक्षिणी गोलार्ध में पवन प्रतिरूप वामावर्त होता है। कारण, उत्तरी तथा दक्षिणी गोलार्ध में पवन प्रतिरूपों की दिशाओं का निर्धारण कोरियोलिस प्रभाव से होता है। ठीक है, तो इसमें जो उत्तर है ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। दूसरा क्वेश्चन लेंगे, हवा के पैटर्न्स दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा में दक्षिणावर्त एवं उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में यानी कि वामावर्त होते हैं। उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में हवा के पैटर्न्स कोरियोलिस प्रभाव से निश्चित होते हैं। तो इसमें ए गलत है परंतु आर सही है। आगे बढ़ेंगे, उत्तरी गोलार्ध की तुलना में दक्षिणी गोलार्ध में पश्चिमी पवन अधिक सशक्त तथा स्थायी होते हैं क्योंकि उत्तरी गोलार्ध की तुलना में दक्षिणी गोलार्ध में भूखंड कम है। जी बात सही बात है, दक्षिणी गोलार्ध में सागर ही सागर है। तूफानी चालीसा के बारे में सत्य कथन है, ये बड़ी शक्ति और स्थिरता से बहती हैं। इनकी दिशा सामान्य तौर पर दक्षिणी गोलार्ध में उत्तर पश्चिम से पूर्व की ओर होती है। मेघाच्छन्न आकाश, वर्षा और खराब मौसम इनके साथ सामान्य तौर पर संबंधित रहते हैं। आगे बढ़ेंगे, लंबी चालीसा पवनें प्रवाहित होती हैं तो वो कहाँ होती हैं? हिंद महासागर में। वह सशक्त समुद्री हवाएं जो 40 डिग्री से 60 डिग्री दक्षिणांश के मध्य प्रवाहित होती हैं उन्हें कहा जाता है रोरिंग फोर्टीज, यानी कि वही गरजता चालीसा। संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य दोनों मध्य मैदानों पर चिनूक हवाओं के कारण जाड़े का तापमान बढ़ जाता है। आगे बढ़ेंगे, दक्षिणी गोलार्ध में पवन के बाईं ओर विचलन का कारण है पृथ्वी का घूर्णन। उच्च दाब क्षेत्र से भूमध्य सागर की ओर चलने वाली पवनें होती हैं तो क्या है? व्यापारिक पवनें। फिर से इसको देख लीजिए, उच्च दाब क्षेत्र से भूमध्य सागर की ओर चलने वाली पवनें होती हैं तो वो होती हैं व्यापारिक पवनें। पवनों का मान मौसमी उत्क्रमण प्रारूपी अभिलक्षण है तो मानसूनी जलवायु का।
आगे बढ़ेंगे, स्थानीय हवाएं। यहाँ पर सूची एक है और सूची दो से उसका मिलान करना है। तो फान जो है आल्प्स पर्वत के पर बहती है, सिमूम है कुर्दिस्तान में, Santa Ana California, Zonda Argentina. ठीक, यहाँ पर है फान एक स्थानीय पवन है स्विट्जरलैंड की। फिर यहाँ पे सही सुमेल करना है। फॉन आल्प्स पर्वत, बोरा इटली उत्तरी भाग, मिस्ट्रल राइन घाटी, खमसिन मिस्र, चिनूक संयुक्त राज्य अमेरिका, सिराको सिसिली यानी कि इटली में, ब्ली ब्लिजार्ड साइबेरिया, नॉर्वेस्टर भारत। वह देश जहाँ रुधिर वर्षा होती है तो वो कहाँ होती है? इटली। यही सिराको पवन जो है यही इटली, ये आपका अफ्रीका के उत्तरी भाग से बहते हुए ये धूल भरी आंधियों को ले जाके मेडिटेरियन सी के ऊपर से इटली में खूनी वर्षा करती है, रुधिर वर्षा जिसको कहते हैं। चलिए वनों के बारे में देखेंगे। विश्व वन क्षेत्र में से एक के फैलाव की प्रतिशतता सर्वाधिक है, वह है शीतोष्ण शंकुवृक्षी वन। वह देश जिसके कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के सत्तर प्रतिशत भाग पर वन बनाए रखने का संवैधानिक उपबंध है या प्रावधान है तो वह है भूटान। यहाँ पर ज़ीरो इमिशन ज़ीरो कार्बन की नीति अपनाई गई है। सदाबहार वर्षा वन पाए जाते हैं ब्राज़ील में। भूमध्य रेखा के निकट पाए जाने वाले वन हैं उष्णकटिबंधीय वन। पृथ्वी पर घने वन अधिकतर मिलते हैं विषुवत रेखा के आसपास। विस्तृत उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं तो वह पाए जाते हैं कांगो घाटी में। टैगा वन विशेषता है समशीतोष्ण क्षेत्र की। विश्व के सबसे बड़े एवं घने वन हैं अमेजन बेसिन में। सर्वाधिक प्रतिशत वनाच्छादित देश है तो वो है जापान। कोणधारी वन पाए जाते हैं छप्पन डिग्री साठ डिग्री उत्तरी अक्षांशों में दोनों तरफ। शंकुधारी वन मुख्यतः पाए जाते हैं शीतोष्ण क्षेत्र में। अफ्रीका का वह देश जिसमें सघन उष्णार्द्र वन है तो वह है आइवरी कोस्ट। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे क्या है। यहाँ पे कथन ए है, शीतोष्ण वनों के विपरीत यदि उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का निवृक्षण किया जाए तो उत्पादित कृषि स्थल निकलते हैं जो कई वर्षों तक रासायनिक उर्वरकों के बिना भी गहन कृषि का भरण पोषण कर सकते हैं। कारण, शीतोष्ण वनों की तुलना में उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की प्रधान उत्पादकता बहुत अधिक होती है। तो यहाँ पर ए गलत है परंतु आर सही है।
आगे देखेंगे, यदि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन काट दिए जाएं तो यह उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन की तुलना में शीघ्र पुनर्योजित नहीं हो पाता। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वर्षा वन की मृदा में पोषक तत्वों का अभाव होता है। हाँ, ये लीचिंग हो जाती है, यहाँ पे बारिश होते होते जो पोषक तत्व हैं वो बह जाते हैं। तो चलिए आगे देखेंगे, इमारती लकड़ी तथा देश। देवदार Canada, Douglas fir Mexico, mahogany Honduras, सागौन म्यांमार। सूची एक को फिर सूची दो से मिलाना है। मानसूनी वन सागौन तथा साखू, विषुवत रेखीय वन महोगनी एवं रोजवुड, भूमध्य सागरीय वन आलू बुखारा एवं जैतून, कोणधारी वन चीड़ तथा फर। विश्व का वह देश जो मुलायम लकड़ी एवं लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक है तो वह है अमेरिका। वह देश जो विश्व में ईंधन काष्ठ का सबसे बड़ा उत्पादक है भारत। डेलबर्जिया जाति से संबंधित पौधा है तो वह है शीशम। चलिए आगे देखेंगे विश्व जलवायु। अलग अलग ऋतुओं में दिन समय और रात्रि समय के विस्तार में भिन्नता का कारण है तो उसका कारण है पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय रीति से परिक्रमण, पृथ्वी का नत अक्ष पर परिक्रमण। सही बात है। महाद्वीपों के अंतस्थों का वार्षिक ताप परिसर तटीय क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक होता है। इसका कारण है भूमि और जल के बीच तापीय अंतर। आगे देखें, मुख्य कारक जो किसी क्षेत्र के जलवायु को निर्धारित करता है वह है अक्षांश। पृथ्वी के अधिकतम प्रतिशत क्षेत्रफल फैला हुआ है तो वो है शुष्क प्रदेश। यहाँ कथन ए और कारण आर दिया हुआ है, तो चलिए देखते हैं। भूमध्य रेखा के दोनों ओर पाँच डिग्री से आठ डिग्री अक्षांश तक के क्षेत्रों में वर्ष भर वर्षा होती है। कारण उच्च तापमान तथा उच्च आर्द्रता के कारण भूमध्य रेखा के निकट अधिकतर दोपहर को संवहनी वर्षा होती है। ए और आर दोनों सही हैं, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध पाए जाते हैं तो पाए जाते हैं एशिया महाद्वीप में। वह भौगोलिक क्षेत्र जिसकी सुस्पष्ट विशेषताएं निम्नलिखित हैं: कोष्ठ और शुष्क जलवायु, सुहावना और आर्द्र शीतकाल, सदाबहार ओक वृक्ष, वह क्षेत्र है भूमध्य सागरीय क्षेत्र।
उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश की जलवायु की मुख्य विशेषता है तो वह है निश्चित शुष्क और आर्द्र ऋतु। चलिए यहाँ पर एक फिर से कथन है, विषुवत रेखीय प्रदेश का पर्यावरण पौधों के अनुकूल है पर मनुष्यों के लिए नहीं। कारण विषुवत रेखीय प्रदेश में औसत वार्षिक तापांतर बहुत कम है। ए तथा आर दोनों सही है, परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अमेरिका का वह नगर जिसमें भूमध्य सागरीय जलवायु नहीं पाई जाती तो वो है न्यूयॉर्क। चलिए, जलवायु चरम है, वर्षा कम है और लोग चलवासी पशुचारक हुआ करते थे। यह सबसे अच्छा वर्णन है मध्य एशियाई स्टेप क्षेत्र का। चलिए आगे बढ़ेंगे। वह देश जिसमें सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है तो वह है नॉर्वे। आर्द्र शीत ऋतु, शुष्क ग्रीष्म ऋतु विशेषता है इटली की। चलिए यहाँ पर फिर से एक सूची है, उसको सूची दो से मिलाएंगे। प्रदेश एवं क्षेत्र, जलवायु प्रकार। कैलिफोर्निया संयुक्त राज्य अमेरिका भूमध्य प्रकार की जलवायु है यहाँ पर, यानी भूमध्य सागरीय जलवायु। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया उष्ण मरुभूमि, बांग्लादेश उष्ण कटिबंधीय मानसूनी, साइबेरिया या रूस शीत शीतोष्ण, कांगो विषुवतीय, सूडान सवाना प्रकार की जलवायु। यहाँ पर कथन ए और आर है फिर से। भूमध्य सागरीय प्रदेशों में जाड़ों में वर्षा होती है, कारण जाड़ों में यहाँ पछुआ हवाएं चलती हैं। ए और आर दोनों सत्य हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। चलिए आगे बढ़ेंगे। भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में भारी वर्षा होती है शीत यानी कि जाड़े ऋतु में। यहाँ पर फिर से एक कथन है, उत्तर पश्चिमी यूरोप के बंदरगाह वर्ष भर खुले रहते हैं, कारण दक्षिण पश्चिमी हवाएं वर्ष भर उत्तर पश्चिमी यूरोप के ऊपर बहती हैं। तो देखिए उसका आंसर है ए और आर दोनों सत्य हैं, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। चलिए, दाब पेटियों के स्थानांतरण से संबंधित जलवायु है तो वह है भूमध्य सागरीय जलवायु, मानसून जलवायु। आगे बढ़ेंगे। जायरे से नीदरलैंड जाते समय जलवायु प्रदेशों का सही क्रम है तो जायरे यानी कि आपका साउथ अफ्रीका में, यानी कि अफ्रीका में भूमध्य रेखीय जलवायु, फिर उष्ण मरुस्थलीय जलवायु, भूमध्य सागरीय जलवायु, पश्चिमी यूरोपीय जलवायु। संसार का आर्द्रतम स्थान है तो वो कहाँ है? मेघालय का मासिनराम। विश्व का सबसे ठंडा बरखोयांस्क, ये कहाँ? साइबेरिया में है।
चलिए सही सुमेल कर लेते हैं यहाँ पे। अत्यधिक गर्म सहारा मरुस्थल, अत्यधिक ठंडा अंटार्कटिका, अत्यधिक वर्षा मासिनराम, अत्यधिक सूखा चिली। एल नीनो बनता है प्रशांत महासागर में। है कि स्टोथर्म पौधे हैं जो उगते हैं बहुत कम ताप पर। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न मित्रों, आशा है आप लोगों को पसंद आएंगे। जय हिंद, जय भारत।